हेलो साथियों, नमस्कार, स्वागत है आपका। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे मध्यकालीन इतिहास को लेकर बहुत ही महत्वपूर्ण सवाल जो कि आपके आगामी परीक्षा में आ सकते हैं, आपकी पिछली परीक्षा में कई बार पूछे गए हैं। तो एक एक चीज को यहाँ पे हम विस्तार से जानने वाले हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं। पहला सवाल, हसन निजामी और फखे मुदब्बिर ये किसके दरबारी कवि हुआ करते थे? ये आपका प्रथम सवाल रहेगा और इसको हम हाईलाइट कर लेते हैं जिससे आपको समझने में थोड़ा सा आसानी रहे। आपके पास विकल्प लिए हुए हैं, आप में से जिन बच्चों को आंसर अगर आता हो तो बता भी सकते हैं। पहले का उत्तर हो जाएगा ऐबक। ये किसके टाइम पीरियड के थे? ये ऐबक के दरबारी कवि हुआ करते थे। यहाँ पे वही लिखा हुआ है, हसन निजामी और फखे मुदब्बिर ऐबक के दरबारी कवि हुआ करते थे। अगला सवाल है, किस वंश के सुल्तानों ने सबसे ज्यादा समय तक शासन किया है? तो यहाँ पे आपका आंसर हो जाएगा तुगलक वंश के सुल्तानों ने सबसे लंबे टाइम पीरियड तक शासन किया है। विस्तार से जान लें, गुलाम वंश का टाइम पीरियड 1206 से लेकर 1290 का कहा जाता है। खिलजी वंश का टाइम पीरियड 1290 से लेकर 1320, जबकि तुगलक वंश का टाइम पीरियड 1320 से लेकर 1414 तक का माना जाता है। सैयद वंश का 1414 से लेकर 1451 और लोधी वंश का 1451 से लेकर 1526 तक का माना जाता है। उपरोक्त जानकारी जो हमने आपको दी है उसके आधार पर अगर हम देखेंगे तो तुगलक वंश के सुल्तानों ने सबसे ज्यादा समय तक चौरानवे वर्ष शासन किया है। क्लियर? चलिए आगे बढ़ेंगे। अगला सवाल है, लोधी वंश की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? तो लोधी वंश की जो स्थापना है यह किसके द्वारा की गई थी? बड़ा इंपॉर्टेंट रहेगा, बहलोल लोदी के द्वारा। बहुत ही इंपॉर्टेंट है। लोधी वंश दिल्ली सल्तनत का आखिरी वंश भी कहा जाता है। इसकी स्थापना बहलोल लोदी के द्वारा मानी जाती है। सैयद वंश के आखिरी शासक को हटाकर बहलोल लोदी ने 1451 में लोधी वंश की स्थापना की। क्लियर? इंपॉर्टेंट पॉइंट है। निम्नलिखित में किस शासक ने सिंचाई तथा लोक निर्माण कार्य पर पर्याप्त ध्यान दिया था? कौन से शासक हैं जिन्होंने इस चीज पे सबसे ज्यादा ध्यान दिया था? उत्तर की बात करेंगे, 4 नंबर सवाल है आपका, सी यहाँ पे करेक्ट उत्तर हो जाएगा। फिरोज शाह ने अपनी आवाम के लिए सिंचाई की व्यवस्था कराई और सिंचाई पर कर लगाया जो उपज का 1/10 भाग लिया जाता था। और ये 5 नहरें उसने बनवाई, यमुना नहर, सतलज नहर, सिरमौर नहर, घाघरा नहर और फिरोजाबाद नहर। 150 कुएं भी खुदवाए थे इन्होंने। पानी का अभाव दूर होने से उत्पादन बढ़ा, लोगों की आर्थिक दशा में काफी सुधार भी आया। आगरा नगर की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? तो आगरा की स्थापना सिकंदर लोदी के द्वारा मानी जाती है। आपको मालूम है 1504 में सिकंदर लोदी के द्वारा आगरा नगर की स्थापना की गई। 1506 में इन्होंने आगरा को अपनी राजधानी भी बनाया। आगरा मुगल काल में मुगलों की काफी चहेती रहा।
विजयनगर के शासकों में सबसे महान किसे माना गया? उत्तर की बात करेंगे, कृष्णदेव राय। नाम आपने सुन रखा होगा। कृष्णदेव राय दक्षिण भारत के सबसे शक्तिशाली और महान साम्राज्य विजयनगर के शासक माने जाते हैं। मध्यकाल में दक्षिण भारत के विजयनगर साम्राज्य की प्रतिष्ठा प्राचीन काल के मगध, उज्जैनी और थानेश्वर राज्य के समान ही थी। तो ये आपको याद रखना है। कृष्णदेव राय को मुगल शासक बाबर ने भी बड़ा शक्तिशाली बताया है। अगला सवाल रहेगा, मोहम्मद बिन कासिम ने भारत पर आक्रमण कब किया? जवाब की बात करेंगे 712 हो जाएगा। मोहम्मद बिन कासिम ने 712 में भारत पर आक्रमण किया। उस समय सिंध के राजा दाहिर हुआ करते थे, यह आपको याद रखना है। कासिम ने सिंध के बाद पंजाब और मुल्तान को भी अपने अधीन कर लिया। लिंगराज मंदिर आप कौन से राज्य में देखते हैं? उत्तर हो जाएगा उड़ीसा, जो कि ध्यान रखना है आपको। लिंगराज मंदिर भारत के उड़ीसा प्रांत की राजधानी भुवनेश्वर में स्थित है। यह भुवनेश्वर का मुख्य मंदिर है तथा इस नगर के प्राचीनतम मंदिरों में से एक माना जाता है। भगवान त्रिभुवनेश्वर यानी शिव जी को समर्पित है, इसे आप याद रखिएगा। विजयनगर का प्रथम शासक कौन था जिसने पुर्तगालियों के साथ में संधि की थी? आपका नौ नंबर सवाल है, उत्तर की बात करेंगे, आपका डी हो जाएगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट है। कृष्णदेव राय विजयनगर के सर्वाधिक कीर्तिवान राजा हुआ करते थे। वे स्वयं कवि और कवियों के संरक्षक माने जाते हैं, ये आपको याद रखना है। समझ गए? कृष्णदेव राय को आंध्रभोज कहा जाता है। अष्टदिग्गज इनके ही दरबार में थे, जो आठ तेलुगु कवियों का संगठन माना जाता है। नटराज की कांस्य मूर्ति किस वंश से संबंधित मानी जाती है? उत्तर आपका यहाँ पे चोल हो जाएगा। नटराज की कांस्य मूर्ति चोल वंश से संबंधित कही जाती है। चोलों के समय निर्मित धातु मूर्तियों में नटराज शिव की कांस्य प्रतिमा को विश्व का श्रेष्ठतम मूर्ति के रूप में भी जाना जाता है। ठीक है। तराइन का युद्ध कौन से वर्ष में लड़ा गया था? उत्तर की बात करेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा, सी हो जाएगा 1191। तराइन का युद्ध भारतीय इतिहास में बड़ा ही महत्वपूर्ण माना जाता है। तराइन कहिए या तारावाड़ी कहिए, ये थानेश्वर के निकट स्थित है और यहाँ इतिहास में कई सारे प्रमुख युद्ध लड़े गए हैं। तराइन का पहला युद्ध इक्यानवे, तराइन का दूसरा युद्ध ग्यारह सौ बानवे, तराइन का तीसरा युद्ध बारह सौ पंद्रह। क्लियर? विजयनगर साम्राज्य निम्नलिखित में किस नदी के तट पर स्थित था? बारह के उत्तर की बात करेंगे, आपका डी सही है। विजयनगर राज्य तुंगभद्रा नदी के तट पर स्थित माना जाता है। इसकी स्थापना हरिहर और बुक्का नामक दो भाइयों ने 1336 में की थी, ये आपको याद रखना है। संत कबीर का जन्म कहाँ पर माना जाता है? उत्तर की बात करेंगे, आपका आंसर हो जाएगा बनारस। कबीरदास जी भक्तिकालीन निर्गुण संत काव्यधारा के बड़े अच्छे कवि माने जाते हैं। कबीरदास जी का जन्म तेरह सौ अट्ठानवे ईस्वी के आसपास काशी बनारस उत्तर प्रदेश के समक्ष माना जाता है, इसे आप याद रखिएगा। इनके पिता का नाम नीरू, इनके पिता का नाम नीरू और माता का नाम नीमा था।
ब्रिटेन की रानी एलिजाबेथ किसके समकालीन मानी जाती हैं? उत्तर हो जाएगा अकबर के समकालीन। एलिजाबेथ एलिजाबेथ प्रथम पंद्रह से 1603 तक इंग्लैंड की रानी रही। वो भारत में अकबर के समकालीन कही जाती है। महाराष्ट्र का महानतम भक्ति कवि कौन माना जाता है? उत्तर की बात करेंगे, आपका तुकाराम हो जाएगा। महाराष्ट्र के महानतम कवि संत जो हैं वो तुकाराम कहे जाते हैं। इनका जन्म पुणे ज़िले के अंतर्गत देहू नामक ग्राम में सोलहवीं सदी का माना जाता है। तुकाराम जहांगीर और शिवाजी के समकालीन कहे जाते हैं। इन्हें वारकरी संप्रदाय का संस्थापक भी कहा जाता है। कृष्णदेव राय ने हम्पी में कृष्णा स्वामी मंदिर बनवाया था। यह इस समय किस राज्य में स्थित है? सोलह नंबर सवाल है। उत्तर की बात करेंगे, आपका ए सही हो जाएगा। श्री कृष्णा स्वामी मंदिर कर्नाटक राज्य के हम्पी में स्थित है। श्री कृष्णा मंदिर का निर्माण कृष्णदेव, ये कृष्णदेव राय ने 1513 में करवाया था। हम आगे बढ़ेंगे। इक्कीस सुल्तान ने भारत में सर्वप्रथम सांकेतिक मुद्रा का प्रचलन किया। सवाल नंबर सत्रह रहेगा। उत्तर की बात करेंगे, आपका आंसर यहाँ पे बी हो जाएगा, मोहम्मद बिन तुगलक। दिल्ली सुल्तान मोहम्मद बिन तुगलक ने तेरह से 1330 के बीच में सांकेतिक रूप से पीतल और तांबे के सिक्के जारी किए, जिनका मूल्य चांदी के सिक्कों के समान था। विजयनगर की कला का उत्कृष्ट नमूना बताइए। सवाल नंबर अट्ठारह रहेगा। और यहाँ पे आपका जो आंसर होगा, बिल्कुल आपने सही उत्तर दिया है। हम्पी कर्नाटक का एक प्रमुख शहर है। यह विजयनगर साम्राज्य की राजधानी थी। इसे प्राचीन काल में हस्तिनावती कहा जाता था। यहाँ विजयनगर के राजाओं ने अनेक मंदिर बनवाए हैं। आगे बढ़ेंगे, श्री संप्रदाय के प्रवर्तक कौन कहे जाते हैं? उत्तर आपका ए हो जाएगा। श्री संप्रदाय के प्रवर्तक आचार्य रामानुज कहे जाते हैं। श्री संप्रदाय जिसकी आद्य प्रवर्तिका विष्णु पत्नी महालक्ष्मी और प्रमुख आचार्य रामानुजाचार्य हुए। ये वर्तमान में रामानुज संप्रदाय के नाम से भी जाना जाता है। बहमनी साम्राज्य की राजधानी कहाँ थी? आपका बीस नंबर सवाल है, उत्तर आपका ए हो जाएगा। बहमनी सल्तनत दक्कन का एक इस्लामी राज्य था। इसकी स्थापना तेरह को एक तुर्क अफगान सूबेदार अलाउद्दीन बहमन शाह के द्वारा की गई थी। ये गुरु ग्रंथ साहब का संकलन किसके द्वारा किया गया था? उत्तर की बात करेंगे, आपका आंसर यहाँ पे आपका अर्जुन देव हो जाएगा। गुरु ग्रंथ साहब का संकलन गुरु अर्जुन देव ने किया। गुरु अर्जुन देव सिखों के पाँचवें गुरु कहे जाते हैं। उन्हें मुगल शासक जहांगीर ने खौलते तेल में डालकर मरवा दिया था। कश्मीर में शालीमार और निशात बाग किसके द्वारा बनवाए गए थे? बाईस के उत्तर की बात करेंगे, आपका बी सही है। शालीमार बाग और निशात बाग कश्मीर के प्रसिद्ध बाग हैं। इन्हें मुगल सम्राट जहांगीर ने बनवाया था। खलीफा से प्रतिष्ठापन पत्र मांगने और प्राप्त करने वाला प्रथम सुल्तान कौन था? उत्तर की बात करेंगे, आपका जवाब यहाँ पे ए हो जाएगा।
खलीफा से प्रतिष्ठापन पत्र मांगने और प्राप्त करने वाला प्रथम सुल्तान इल्तुतमिश माना जाता है, ध्यान रखिएगा। अधिकांश मंगोलियाई आक्रांता किसके शासनकाल में आए? 24 नंबर रहेगा। उत्तर की बात करेंगे, आपका बी सही है। ठीक है, अलाउद्दीन खिलजी के शासनकाल के दौरान मंगोलों ने भारत पर बहुत बार आक्रमण किया। अलाउद्दीन खिलजी के शासनकाल के अंतिम वर्षों को छोड़कर मंगोलों ने अलाउद्दीन खिलजी के पूरे शासनकाल के दौरान आक्रमण किया है। दिल्ली सल्तनत में सबसे अधिक 29 बार मंगोल आक्रमण गयासुद्दीन तुगलक के द्वारा विफल किए गए हैं। मोहम्मद गौरी को माउंट आबू के पास किसने पराजित किया था? उत्तर हो जाएगा भी, ये भीमदेव सोलंकी सेकंड, आप इसे ध्यान रखिएगा। मोहम्मद गौरी को 1178 में गुजरात के चालुक्यवंशी राजा भीमदेव सोलंकी द्वितीय ने पराजित किया था, ये आपको याद रखना है। ठीक है, चलिए, तो ये आपके महत्वपूर्ण सवाल थे जिसका एक पार्ट हमने आज किया है, इसके और भी पार्ट है जो आपको हम जल्द प्रोवाइड करेंगे। उम्मीद करते हैं आपको ये अच्छा लगा होगा, पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। और बड़ी इंपॉर्टेंट बात आपके लिए यहाँ पे ये है कि 20 फरवरी को अनअकैडमी आपके लिए एक बहुत बड़ा स्कॉलरशिप टेस्ट लेकर आ रहा है, जिसमें आप सभी लोग पार्टिसिपेट कर सकते हैं, बिल्कुल फ्री है। लिंक हम नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे देंगे। और ये टेस्ट आपका 20 फरवरी को होना है। ये हूबहू आपके परीक्षा की तरह होगा, जैसे आपकी बैंक की परीक्षा होती है, एसएससी की होती है, रेलवेज की होती है, ठीक वैसे ही होगा। और यहाँ पर 25 लाख तक के उपहार दिए जाएंगे। अगर आपकी रैंक 1 आती है तो आपको ये, अगर आपकी रैंक 2 से 6 के बीच में आती है तो आपको ये, इस तरीके से आपको बहुत सारे उपहार यहाँ पे प्रदान किए जाएंगे। ठीक है भाई, तो ये आप देख सकते हैं, ये आपके लिए यहाँ पर खुले हुए हैं। बाकी यहाँ पर आप टॉप एजुकेटर से पढ़ सकते हैं। अगर आपको चीजें डिटेल में पढ़नी है तो आपको यहाँ पे प्लस ज्वाइन करना पड़ेगा, जहां पर आप आने वाले और चल रहे सारे बैच ज्वाइन कर सकते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट ये है कि यहाँ पे आप कॉम्बो सब्सक्रिप्शन भी ले सकते हैं, जो कि आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। एसएससी और रेलवे का भी आपको कॉम्बो मिल जाएगा। अगर आप सिर्फ रेलवे का लेना चाहते हैं तो आपको कोड अप्लाई करना है Deepak Singh Y T ten, D double E P A K S I N G H Y T ten, और आप जुड़ सकते हैं अनअकैडमी प्लस पे। हम जल्द मिलेंगे आपसे किसी नए वीडियो में इसका नेक्स्ट पार्ट लेकर। अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद, नमस्कार, बाय बाय।